We are live now, welcome to BPSC platform. आज के हम इस लैब सेशन में करने वाले हैं रिवीजन सीरीज जो हमारा चल रहा था 45 डेज, उसका हम लोग 16 पार्ट करने वाले हैं। ऑलरेडी हमारा 15 पार्ट हो चुका है, तो आप लोग सेशन में जुड़ेंगे जल्दी से, सब लोग सेशन को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। बहुत दिनों बाद हमारा लैब सेशन फिर से कंटिन्यू हो रहा है, बीच में हमारा सेशन पोस्टपोन था बीच में, तो सब लोग जुड़े हैं तो एक बार कमेंट जरूर करेंगे। सबको good evening. Pranav good good evening, Umar good evening, after long time. सब लोग सेशन को एक बार शेयर करेंगे। ये हमारा 45 डेज सीरीज है, आपके एग्जाम से पहले 45 डेज कंप्लीट हो जाएगा, इसके लिए आपको चिंता नहीं करना है। बीच बीच में क्लासेस रुकेंगी बट पूरा 45 डेज आपका चलेगा कंप्लीट। और जो साइंस का सीरीज चल रहा था वो भी सेशन कंटिन्यू होगा कल से, उसके लिए भी आपको परेशान नहीं होना। और साइंस का क्लासेस भी स्टार्ट होने वाला है पूरा कोर्स की तरह, उसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पूरा आपको थियोरेटिकल मिलेगा और एमसीक्यू लेवल में। और फिर जो बिहार एसआई का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए पूरा कोर्स लॉन्च किया जा रहा है। और बेसिकली हिंदी का कोर्स अभी जल्द ही लॉन्च होगा, जो बिहार एसआई में हिंदी जो पूछा जाता है उसके लिए कोर्स लॉन्च होगा। और बिहार एसआई में एसआई के लिए साइंस का कोर्स, दो कोर्स अभी जल्द ही लॉन्च होगा। इस सेशन में हम लोग जो भी सवाल प्रोबेबल हैं, जो भी सवाल एग्जाम में आने की संभावना है, उन सवालों को करते हैं। डेली 40 से 50 प्रश्नों को हम लोग रिवीजन करते हैं और इसके 40 से पचास प्रश्नों के थ्रू हम लोग बहुत सारे प्रश्नों को भी सीखते हैं। उमर हैप्पी न्यू ईयर। तो ये न्यू ईयर में पहला सेशन है हमारा लाइव सेशन। अभी लाइव सेशन हमारा डिसकंटिन्यू था बीच में। सेशन को सब लोग शेयर करेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रश्न के साथ। Which of the following site of Indus Valley Civilization a clay model of plough has been found? ठीक है, यहाँ पे कह रहा है कि एक जूत, एक खिलौना मीन्स हल का खिलौना, मतलब टेराकोटा फिगर में, टेराकोटा में हल बना हुआ कहाँ से प्राप्त हुआ है इंडस वैली सिविलाइजेशन में, आपको बताना। आपके सामने ऑप्शन है राखीगढ़ी, बनावली, कालीबंगन एंड लोथल। सारे लोग कमेंट करना है इस सवाल का उत्तर क्या होगा।
बहुत ही सिंपल प्रश्न है, मैंने ये पूरा इंडस वैली सिविलाइजेशन मैंने करवाया है। राखीगढ़ी की बात करेगा तो ये इंडिया में सबसे बड़ा साइट है, लार्जेस्ट साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन का। और पूरे अगर इंडस वैली सिविलाइजेशन का लार्जेस्ट साइट की बात करेगा, ठीक है, इंडिया पाकिस्तान ये सबको मिला के, तो वो हमारा होगा गनेरी वाला। तो उत्तर होगा हमारा, इसमें उत्तर होगा बनावली। कालीबंगन नहीं होगा, बनावली होगा। कालीबंगन क्यों नहीं होगा? कालीबंगन से जूते हुए खेत का प्रमाण मिला है, ना कि एक खिलौने, हल के खिलौने का प्रमाण ना मिला, ठीक है। हल के खिलौने का प्रमाण कहाँ से मिला है? बनावली से मिला। इस बात को ध्यान रखिए। तो ये दोनों कंफ्यूजन वाला सवाल था, तो हमेशा ध्यान रखिए इसका बनावली उत्तर होगा, ठीक है। चलते हैं सवाल नंबर दो की ओर। Who founded the Rashtrakuta kingdom? Rashtrakuta kingdom का स्थापना किसके द्वारा किया गया? ओके, बताना इस सवाल का उत्तर क्या होगा। राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना किसने की? कृष्ण प्रथम, अमोघ वर्ष, दंती दुर्ग और ध्रुव। बताना इस सवाल का उत्तर क्या होगा। पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट तीनों आपको पता होना चाहिए, जो ट्राइपार्टी स्ट्रगल है, मैंने इसको पूरा पढ़ाया है, आप इसको वीडियो भी जाकर देख सकते हैं। तो इसमें दंती दुर्ग हैं जिन्होंने स्थापना किया था राष्ट्रकूट किंगडम का, ठीक है। राष्ट्रकूट किंगडम का स्थापना किसने किया था? तो दंती दुर्ग ने। मसूर का उत्तर सही है और उमर का उत्तर सही है, और सब लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं अभी, सब लोग कमेंट करेंगे। चलते हैं सवाल नंबर तीन की ओर। The Rajuka were assisted in accounting, secretarial and other miscellaneous work by which of the following. देखो रजुक आपने पढ़ा होगा मौर्यन एम्पायर, तो उसमें आपने रजुक का नाम सुना होगा, मैंने एडमिनिस्ट्रेशन वाला पढ़ा, उसमें जाकर देखिएगा। तो रजुक जो थे वो बेसिकली प्रोविंशियल हेड होते थे, जैसे कि पूरा जो बहुत सारे प्रांतों में बांटा हुआ था, तो आप बोल सकते हैं डिस्ट्रिक्ट, तो डिस्ट्रिक्ट का जो हेड था वो था रजुक। अब उनके हेल्प के लिए जो रेवेन्यू को देखता था, आप कह सकते हैं कि सेक्रेटरियल काम को देखता था, या और भी कुछ मिसलेनियस वर्क को देखता था, वो क्या कराते थे? परदेशिका, युक्ता, पुरोहिता, स्थानिका। बताना इस सवाल का उत्तर क्या होगा। सवाल नंबर तीन का उत्तर सब लोग कम करेंगे और परदेशिका नहीं होगा, परदेशिका नहीं होगा, सब लोग उत्तर करेंगे आप लोग। ओके, सब लोग उत्तर आप लोग करेंगे। तो उस सवाल का उत्तर मैं बताता हूँ, इस सवाल का उत्तर होगा युक्ता। युक्ता था इस सब रेवेन्यू वाला काम, जो भी मतलब रजूक को अगर असिस्ट करने का काम करता था तो वो करता था युक्ता, इस बात को ध्यान रखिएगा। स्थानिका थे जो गांवों के प्रमुख एक तरह से थे तो वो स्थानिका कहते थे, इस बात को ध्यान रखना आप लोग को। तो युक्ता is the right answer. Okay, B जिनका उत्तर था सही था, मुकेश का उत्तर आया था बी, बहुत अच्छा। सवाल नंबर चार की ओर चलते हैं। Who among the following was the author of Brihat Samhita? Brihat Samhita के लेखक कौन है? मैंने गुप्ता पीरियड पढ़ाया, मैंने उसमें इस चीज को पढ़ाया है। बहुत सारे सवाल आपको जो मैंने अभी जितने भी एक लिमिटेड मैंने क्लास लिया वहां से आपको सब सवाल मिल जाएंगे। तो बताना आपको कि बृहत संहिता के लेखक कौन है? ब्रह्मगुप्त, बारामिहिर, भास्कर या आर्यभट्ट। बताना सवाल का उत्तर क्या होना। सवाल नंबर चार का आप लोग आप लोग आंसर करेंगे। बहुत ही सिंपल है, बृहत संहिता के लेखक कौन है?
बारह मिहिर, मसूर का उत्तर बहुत अच्छा सही है। बारह मिहिर है जो ये ऑथर हैं किसके, बृहत संहिता के लेखक है बारह मिहिर, ठीक है, गुप्त काल के हैं, इस बात को आपको ध्यान रखना है। सवाल नंबर पांच के चलते हैं, horse shoe arch was first introduce in India. देखिए सवाल को ध्यान रखिएगा, हॉर्स शू आर्क का मतलब कहने का मतलब इस तरह का स्ट्रक्चर, मतलब ईटा से बनाया गया जो भी हो, आप देखते होंगे अभी बहुत सारे दरवाजे के पास इस तरह का गेट बनता है, तो ये जो स्ट्रक्चर सबसे पहले बनाया गया, पहले प्रयोग किया गया इंडिया के अंदर, वो किसके समय में या किसने कहाँ पे आपको देखने को मिलता है? इल्तुतमिश के किले में, मकबरे में, गयासुद्दीन तुगलक के मकबरे में, अलाई दरवाजा के, या कुबुतुल इस्लाम मस्जिद। और अर्णव वेलकम बैक आपको भी। सेशन बीच में डिसकंटिन्यू था, इसके पीछे रीजन था कि मैं यहाँ पे नहीं था तो वहाँ पे लैब सेशन कर पाना मुश्किल था, और 45 डे सीरीज तो इसको हम लोग जल्दी ही कर लेंगे, और उसके बाद 45 डे कंप्लीट होने के बाद हम लोग और भी सेशन करेंगे जो भी हमारा रहेगा स्पेशल क्लासेस के अंतर्गत। अलाई दरवाजा बहुत अच्छा, अलाई दरवाजा इस, इस सवाल का उत्तर होगा अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्माण किया गया। सबसे पहले हॉर्स शू स्ट्रक्चर जो इसी में समय इस्तेमाल किया गया, और अलाई दरवाजा जो है वो कुतुब मीनार के आप बोल सकते हैं कि गेट को बोलते हैं अलाई दरवाजा। ये सवाल बिहार एसआई में पूछा गया कि कुतुब मीनार के गेट को क्या बोलते हैं, तो अलाई दरवाजा इधर राइट आंसर। छह नंबर सवाल है, which sultan receive a robe of honour from the Khalifa. जिन्होंने मेरे वीडियोस मिडावल हिस्ट्री के वीडियोस को पढ़ा होगा ऑप्शनल में, तो वो इस सवाल का उत्तर इजिली रूप से दे पाएंगे। खलीफा से सम्मान प्राप्त करना, ठीक है, खलीफा से वहां सम्मान प्राप्त, खलीफा ने बहुत कुछ इनको दिया, वो कौन सा सुल्तान था? अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, बलबन, कुतुबुद्दीन ऐबक। बहुत सिंपल सवाल है, बहुत सिंपल सवाल है। खलीफा से आ, कहने का मतलब है कि एक तरह से सम्मान प्राप्त करने का जो सम्मान मिला, एक तरह से कंफर्मेशन मिला और टाइटल मिला नासिर उल मोमनिन का, ठीक है, मैं लिख दूं टाइटल नासिर उल मोमनिन, ठीक है, नासिर उल मोमनिन में से आप कह सकते हैं कि हेल्पर ऑफ कमांडर, ठीक है। तो ये जो टाइटल मिला और साथ में साथ में बहुत कुछ मिला था, तो ये जो टाइटल मिला, ये जो आपका सम्मान मिला किसको मिला था? सी उत्तर दे रहे हैं, सी उत्तर नहीं होगा, इस सवाल का उत्तर होगा इल्तुतमिश। इल्तुतमिश है ना जिनको ये चीज मिला था, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ओके। और अब्बासिद खलीफा थे अल मुंतसिर, उनके समय ये मिला था। अब्बासिद खलीफा थे अल मुंतसिर, उनके द्वारा ये टाइटल दिया गया था, इस बात को आपको ध्यान रखना बारह सौ उनतीस में, ठीक है। तो Iltutmish is the right answer, okay. किन्हीं का उत्तर नहीं आया था इस सवाल का, तो ये सवाल कुछ ऐसे ऐसे सवाल आपको मिलेंगे। खलीफा का सहायक किसको बोला गया, ओके। तो ये सारे कुछ ऐसे सवाल हैं जो मैं बार बार आपको रिपीट करवाता हूँ। आपको मैं ऑलरेडी मैं मिडिवल हिस्ट्री में बहुत सारे सवाल मैंने करवा दिया, लेकिन अभी कुछ कुछ ऐसे सवाल रहेंगे गिने चुने जो मैं करवाऊंगा डेली। ये पूरा 45 डेज वाला जितना भी पीडीएफ रहेगा एग्जाम के पहले एक दो बार पढ़ के जुड़ जाइएगा, सवाल यहाँ से आना आने की संभावना बहुत ज्यादा रहेगा। Jahadar Shah ascended the throne, Jahadar Shah है जो मुगल काल का है, मुगल, तो इसने किसके मरने के बाद गद्दी पे बैठा था ये बताना है। बहादुर शाह प्रथम, फर्रुखसियार, मोहम्मद शाह, आजम शाह, ओके।
आप लोग सब लोग याद रखते होंगे स्टार्टिंग के जो मेन मेन मुगल एम्पायर हुए उनका टाइम पीरियड और उनका एक तरह से कहीं ना कहीं एक तरह से सीरियल वाइज आपको याद होगा। लेकिन उसके बाद जो लेटर मुगल, जिसके बाद आपको बोलते हैं डिक्लाइन ऑफ मुगल्स हुआ, तो जहादर शाह ने थ्रोन कब मतलब किसके मृत्यु के बाद किया, तो आपको बताना है। फर्रुखसियार उत्तर दे रहे हैं, फर्रुखसियार उत्तर दे रहे हैं बहुत सारे लोग, जो कि बिल्कुल बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है, नहीं होगा। डी उत्तर जिनका यू भी गलत है। उत्तर देंगे सात नंबर सवाल का। ओके, देखिए बताना सवाल का उत्तर क्या होगा, सात नंबर सवाल का उत्तर आप लोग करेंगे। चलिए तो देखिए जहादर शाह है जो बहादुर शाह के डेथ के बाद, बहादुर शाह के डेथ के बाद गद्दी पे बैठे थे, कुछ ही दिनों के लिए इलेवन ट्वेल्व मंथ के लिए बैठे थे। आफ्टर इसके बाद फर्रुखसियार बैठेगा, जो सैयद बंधु हैं उनके द्वारा इसकी हत्या की जाएगी और फर्रुखसियार को गद्दी पे बैठाया जाएगा। ठीक है, इस बात का ध्यान रखिए। तो बहादुर शाह के बाद आपका जहादर शाह आएगा, जहादर शाह के बाद आपका फर्रुखसियार आएगा। ठीक है, उसके बाद दो छोटे आते हैं, रफू रफीउद्दौजात और रफीउद्दौला करके आते हैं, उसके बाद आपको देखने का। ठीक है, बहादुर शाह सेकंड नहीं, बहादुर शाह प्रथम होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। सिख गुरु who wrote Zafarnama, Zafarnama जो लिखा गया किस सिख गुरु के द्वारा लिखा गया पर्शियन भाषा में, ये बताना है आप लोगों को इस सवाल का उत्तर क्या होगा। ठीक है, Sikh guru who wrote Zafarnama in the Persian, बताना है सवाल का उत्तर क्या होगा। आ, सवाल का उत्तर बताना है कि जबकि जफरनामा जो लिखा गया एक तरह के औरंगजेब को एक तरह के लेटर लिखा गया था, तो किस सिख गुरु के द्वारा लिखा? तो जफरनामा बहुत सारे लोगों ने लिखा, लेकिन यहाँ पे सिख गुरु की बात करेगा तो गुरु गोविंद सिंह होगा इस सवाल का उत्तर। आप लोग ध्यान रखिए, Zafarnama is written by the Guru Gobind Singh. Okay, सवाल नंबर नौ की ओर चलते हैं। East is the university in which the scholar never take his degree, who said this statement. कह रहा है कि पूरब वह विश्वविद्यालय है जहां पे कभी भी कोई विद्वान डिग्री नहीं लेता है, यह किसने बोला था? कौन से गवर्नर जनरल ने यह चीज बोला था? Lord Lytton, Lord Dufferin, Lord Curzon, Lord Ripon. बताना सवाल का उत्तर क्या होगा। नौ नंबर सवाल का उत्तर आप लोग करेंगे। डी उत्तर आ, रिपन, रिपन नहीं होगा। सब लोग उत्तर करेंगे, आप लोग जितने लोग हैं सब लोगों को सेशन शेयर करना चाहिए। आप लोग सब लोग सेशन को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे सेशन को। बहुत ही अटेंडेंस कम आपका आ रहा है, मैंने आपको बहुत पहले बताया है कि लाइव सेशन में आप लोग सब लोग जुड़ेंगे तभी मैं इस सेशन को कंटिन्यू कर पाऊंगा। सेशन में आप लोग नहीं जुड़ पाएंगे तो ये सेशन इस तरह से फिर रिकॉर्डेड पे आ जाऊंगा मैं। एटलीस्ट 45 डेज अगर आप मुझे समय देते हैं, अपना ये कीमती वक्त आप देते हैं, तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। यहाँ पे विकास शर्मा का उत्तर सी आ रहा है, बहुत अच्छा, सी उत्तर सही है। Curzon is the right answer. इस बात को कर्जन ने बोला था इस बात को कि ईस्ट ऐसा यूनिवर्सिटी है जहां पे उनका स्कॉलर कभी भी डिग्री नहीं लेते हैं। ओके, The prevention of seditious meeting act, राजद्रोह बैठक निवारक अधिनियम पास किया गया था, कब किया गया था ये बताना आपके सामने ऑप्शन उसके अंदर में बताना है। देखिए प्रिवेंशन जो भी राजद्रोह के मतलब कहने का देशद्रोह के खिलाफ कोई मीटिंग हो रहा है किस तरह से, तो उसके निवारण के लिए एक अधिनियम पेश किया गया था, पास किया गया था। 1907 में पहले पास किया गया, लेकिन उसके बाद 1911 का आया और इस, इसको खत्म कर दिया, ठीक है, रिप्लेस कर दिया। तो 1911 is the right answer, 1911 is the right answer. Okay, ध्यान रखिएगा 1911 इस सवाल का उत्तर सही होगा, ठीक है। और सब लोग का अब आंसर नहीं आया है, किन्हीं का उत्तर नहीं आया है, तो ये सही नहीं है, सब लोग आंसर करेंगे। 1919 नहीं होगा, 1911 होगा, 1919 नहीं होगा, ठीक है। वो रॉलेट एक्ट अलग चीज है, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूं देशद्रोही बैठक निवारण अधिनियम, ठीक है। चलते हैं सवाल नंबर पॉलिटी की ओर चलते हैं। पॉलिटी का सवाल है, इसमें कौन सुमेलित नहीं है। डिफरेंट टाइप ऑफ मोशन मैंने बताया था, policy cut motion, economy cut motion, token cut motion, ये सब मैं पढ़ा चुका हूं पूरे पॉलिटी में। मैंने पूरा मेरा पॉलिटी का वीडियो जाकर देखिएगा, लगभग 40 कुछ ऐसे वीडियो हैं पॉलिटी के जिसमें मैंने पॉलिटी के हर एक टॉपिक को कवर किया है। जो भी आपके एग्जाम में प्रीलिम्स में आते हैं, मैंने बेसिकली उन सारे टॉपिक को मेंस लेवल तक मैंने कवर किया है। तो वहां जाके आप देखिए, सब कुछ आंसर दे पाएंगे, जो शुरुआत से जुड़े हैं हमसे वो आंसर दे पाएंगे। तो बताना है कि इसमें कौन सा पॉलिसी कट मोशन कह रहा है कि बजट को एक रुपये तक लाया था, मतलब बजट जो भी डिमांड रहता है, अगर पॉलिसी कट मोशन पेश किया गया तो उसका मांग है कि जो बजट का डिमांड है उसको जीरो कर दिया, मतलब वन कर दिया, एक रुपये तक की कटौती, मतलब इतना घटा दिया जाए कि उसको मतलब कुल मिला के पॉलिसी कट मोशन पास हो गया। तो आप ये समझिए कि वो एक तरह से आप ये भी समझ सकते हैं कि जो भी बजट हमने पेश किया, ओके, जो भी बजट हमने पेश किया या बजट में कुछ ऐसे डिमांड है मैंने पेश किया, उसमें ऐसा है कि हम इस बजट में कोई डिपार्टमेंट था उसमें मैंने एक, एक हजार करोड़ के बात किया, ठीक है, ऐसा मतलब सरकार ने किया एक हजार करोड़ इस मिलेगा इस बजट को, बस इस डिपार्टमेंट को, लेकिन इसके खिलाफ आ गया पॉलिसी कट मोशन लगा दिया कि नहीं इसको कोई जरूरत ही नहीं है। मतलब कुल मिला के बजट को खत्म करने की बात, नीति को खत्म करने की बात किया था, नीति में कटौती की बात करेगा तो वो कहीं ना कहीं एक तरह से सरकार के ऊपर भरोसा भी उठ रहा है, सरकार के ऊपर कहीं ना कहीं अविश्वास का एक तरह से यहाँ पे हो जाता है, समझ रहे हैं। तो जब भी पॉलिसी कट मोशन अगर पास होगा तो वो समझिए कि वो तरह से कहीं ना कहीं आपका नॉन कॉन्फिडेंस मोशन के तरह हो जाएगा, समझ रहे हैं। तो ये पॉलिसी कट मोशन होता है कि मतलब आपके पूरे तरह से आपके जो बजट में डिमांड किया उसको ठुकराया जा रहा है, नहीं मान रहे हैं। इकोनॉमी कट मोशन है कि बोला जाता है कि नहीं इतना ज्यादा डिमांड आपने किया, इतना इसको इतना किया जाए, इतना यहाँ खर्चा नहीं होना चाहिए, तो इकोनॉमी कट मोशन होता है, सही लिखा हुआ है स्पेसिफिक अमाउंट तक। टोकन कट मोशन है कि एक टोकन बोला कि एक वन हंड्रेड तक, मतलब वन हंड्रेड रुपया से कम किया जाए किसी डिमांड को, ये टोकन कट मोशन होता है। वोट ऑन अकाउंट क्या होता है, तो वोट ऑन अकाउंट यहाँ पे आपका जो है ये इस सवाल का उत्तर होगा, ध्यान रखिएगा क्योंकि गलत है। कह रहा है कि parliamentary section for all budgetary demand for grant, देखिए फाइनेंशियल ईयर के अंदर जितने भी डिमांड्स हैं उनका सेक्शन कहलाता है वोट ऑन अकाउंट। नहीं, ऐसा नहीं है। वोट ऑन अकाउंट किसको बोलते हैं? वोट ऑन अकाउंट बोलता है कि देखो बजट तो सब कुछ डिमांड कर लेते हैं हम लोग, कितना चाहिए इतना चाहिए, लेकिन बजट को पूरा पूरी पास होने में प्रिपरेशन बिल बनेगा, फिर प्रिपरेशन एक्ट आएगा, तब जाके ना हम कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालेंगे, तब तक के काम कैसे चलेगा। तो उन टाइम एक दो महीने के लिए टाइम पीरियड चलने के लिए उनके लिए हम वोट ऑन अकाउंट पास करते हैं। और वोट ऑन अकाउंट इसीलिए पास किया जाता है कि एक तरह का स्पेशल प्रोविजन है जो गवर्नमेंट को पार्लियामेंट, मतलब जब बजट कहने का मतलब रिलीज नहीं होगा जब तक बजट जब तक अंडर कंस्ट्रक्शन आप समझ सकते हैं कि बजट जब तक पूरे तरीके से पेश नहीं हुआ, बजट पूरे तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ, पूरे ग्रांट को सैंक्शन नहीं किया गया, तब तक एक काम चलाने के लिए वोट ऑन अकाउंट पास करवाया था पार्लियामेंट के द्वारा। तो ये सवाल का उत्तर ये होगा, it is a special provision given to government to obtain the vote on parliament to withdraw money from the budget या सॉरी मतलब from the consolidated fund of India. ये इस बात को आप कर सकते हैं। तो इस सवाल का उत्तर हो जाएगा वोट ऑन अकाउंट, ये हमारा सही मिलान नहीं है। ओके, अब सवाल नंबर 12 क्या कह रहा है कि कौन सा आर्टिकल कहता है कि national commission for backward classes NCBC की, ठीक है, पिछड़ा वर्ग आयोग जो आप कहते हैं, इस किस आर्टिकल में मेंशन है। आर्टिकल 338 बोलेगा तो national commission for schedule caste, 338 का ए कहेगा तो national commission for schedule tribe, 338 का बी कहेगा तो national commission for backward class. ये सवाल का उत्तर 338 का बी होगा। मैंने तीन आपको बताया, तीनों आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो जितने भी सवाल मैं यहाँ पे करवाता हूं तो मेरा ये एम रहता है कि मैं उनसे दो तीन सवाल आपको करवा दूं, ठीक है, दो तीन चीज आपको कंप्लीट करवा दूं कि दोबारा उन चीज के लिए आपको बार बार बुक्स नहीं देखना पड़े। Okay, Mahalwari land revenue system was implemented by, Mahalwari भू राजस्व व्यवस्था जो है वो किसके द्वारा लागू किया गया था ये बताना है। Bentinck, Cornwallis, Munro, Mackenzie. Basically तीन तरह के हम व्यवस्था को समझते हैं। एक तो परमानेंट सेटलमेंट जो कॉर्नवालिस के द्वारा लॉन्च किया गया था, ओके। फिर आप रैयतवाड़ी देखते हैं जो कि मुनरो के द्वारा लॉन्च किया गया था। एक महालवाड़ी देखते हैं जो कि मैकेंजी के द्वारा लॉन्च किया गया था। हॉल्ट, मैकेंजी और रीड इस सवाल का उत्तर होगा। Holt, Mackenzie and Read is the right answer. तो महालवाड़ी लैंड रेवेन्यू सिस्टम आपको याद रखना है, 1822 में हुआ था, 1822 में हुआ था, ओके, इस बात को ध्यान रखना है। परमानेंट सेटलमेंट बंगाल में हुआ था, इस बात को ध्यान रखना, सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। और रैयतवाड़ी सेटलमेंट की बात करेगा तो वो हुआ था 1820 में, आपका ध्यान रखिएगा पंजाब वाला इस, इस, इस साइड वाला एरिया में, ओके। महलवाड़ी व्यवस्था में था कि चार पांच दस गांव मिला के एक महल बोला जाता था कि महल है, फिर वहां से रेवेन्यू को लेने के लिए एक कहीं ना कहीं एजेंट होते थे, तो वो था महलवाड़ी लैंड रेवेन्यू सिस्टम।
Okay, D is the right answer. जिनका भी डी उत्तर है, उमर, अर्णव, सबका उत्तर सही है। सवाल नंबर चौदह इकोनॉमिक्स से है, if interest payment are included in the primary deficit it will be equal to. जो प्राथमिक घाटा होता है उसमें से ब्याज संतुलन को सम्मिलित कर लिया जाए, ब्याज भुगतान को, तो किसके बराबर होगा बताना है। Fiscal deficit, revenue deficit, budgetary deficit या मॉनेटरी डिफिसिट। सवाल नंबर फोर्टीन का उत्तर करेंगे। ओके, प्राइमरी डिफिसिट, प्राइमरी जो प्राथमिक घाटा है वो क्या होता है, जो करेंट ईयर का जो फिस्कल डिफिसिट है, जो भी आपका एक चल रहा है, आपका साल जो चल रहा है, एक जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, उसका जो राजकोषीय घाटा है, ठीक है, उसका जो राजकोषीय घाटा है और जो भी आपने पिछला साल जितना भी आपने उधार लिया था उसका इंटरेस्ट पेमेंट को अगर घटा देते हैं तो वो कहलाता है प्राइमरी डिफिसिट। लेकिन आप उस इंटरेस्ट पेमेंट को जोड़ देंगे प्राथमिक घाटे में तो वो बन जाएगा फिस्कल डिफिसिट। क्या बन जाएगा? राजकोषीय घाटा। समझ रहे बात को? तो इस सवाल का उत्तर होगा चौदह का ए उत्तर जिनका भी है सही है, चौदह का ए उत्तर जिनका भी है सही है। बहुत लोगों ने अभी तक कमेंट नहीं किया। तो इकोनॉमिक्स के सवाल जो भी रहेंगे यहाँ पे मैं करवाऊंगा, बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण सवाल मैं सब कुछ करवा दूंगा। और आप लोगों को एनसीईआरटी ध्यान देना, एनसीईआरटी पढ़ना है, ओके, क्योंकि अभी जितने भी एग्जाम्स हो रहे हैं आपको एनसीईआरटी से सवाल उठाया जा रहा है। तो एनसीईआरटी को अभी आपके पास बहुत समय है। bpsc prelims का एग्जाम बेसिकली कब होगा ये अभी तो कोई डिसाइडेड एंड डिसाइडेड है, और अभी तो इसलिए आपको कंटिन्यू प्रिपरेशन करते रहना, एनसीईआरटी को पढ़ते रहिए। बेसिकली कम से कम साइंस पढ़ लीजिए एनसीईआरटी का, ठीक है। स्क्रीन ब्लर नहीं आएगा, क्वालिटी को बढ़ाइए, स्क्रीन क्वालिटी सही आएगा। सब लोग पहले लाइक करेंगे, सब लोगों ने लाइक नहीं किया है तो ये गलत बात है, सब लोग लाइक करेंगे, ओके, सब लोग लाइक करेंगे आप लोग जितने लोग हैं। चलिए सवाल नंबर करते हैं हम लोग पंद्रह। कह रहा है कि कौन से फाइव ईयर प्लान में एम्फेसिस किया गया था पॉवर्टी एलिवेशन को लेके, मीन्स गरीबी के उन्मूलन को लेके और आत्मनिर्भरता को लेके किस पे फोकस किया था, कौन सा पंचवर्षीय योजना था? आपके सामने है पहला, तीसरा, पांचवा, छठा। बहुत सिंपल सवाल है ये, बहुत सिंपल सवाल है। तो पांचवा जो आपका था फिफ्थ, उन्नीस सौ चौहत्तर से जो अठहत्तर तक चला था, ओके, तो ये जो फाइव ईयर प्लान था, ठीक है, अठहत्तर उनासी तक, ये जो फाइव ईयर प्लान था इसमें गरीबी हटाओ आया था भी, आपको पता होना चाहिए, ओके। एम्प्लॉयमेंट की बात भी की गई थी इसमें, और इसमें कुल मिला के आप कह सकते हैं कृषि वाले क्षेत्र में हम लोग आत्मनिर्भर की बात किया गया था। ये था फिफ्थ फाइव फाइव ईयर प्लान की बात किया था, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ओके। तो सवाल नंबर सोलह की ओर चलते हैं हम लोग। सोलह नंबर सवाल क्या कह रहा है भाई कि कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है जो कहता है कि प्रेसिडेंट नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर कर सकता है, कब? जब कैबिनेट से रिटर्न रिकमेंडेशन, कैबिनेट लिख के सिफारिश करेगा कि हाँ राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया जाए। ये कौन सा संशोधन में द्वारा किया गया था? बयालीसवां, चौवालीसवां, छिहत्तरवां, अठहत्तरवां। बताना है सवाल का उत्तर क्या होगा। सोलह नंबर सवाल का उत्तर सब लोग करेंगे।
बी उत्तर आ रहा है बहुत लोगों का, उमर का भी बी उत्तर आ रहा है। सब लोग कमेंट करेंगे आप लोग और जितने लोग जुड़े हैं। और तो ये 44 आपका अमेंडमेंट होगा, 44 1978 का जो अमेंडमेंट आया उसने ये चीज बोला था कि प्रेसिडेंट जब भी आपका नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करेगा, कब? जब उसको कैबिनेट से रिटर्न रिकमेंडेशन मिल जाएगा तब। Author of spirit of cricket, ये जो बुक है किनके द्वारा लिखा गया बताना आप लोगों को, ये बुक किनके द्वारा लिखा गया है? आप Sourav Ganguly, Steve Waugh, Brett Lee, Jofra Archer, बताना है सवाल का उत्तर क्या होगा। A century is not enough sir Sourav Ganguly के द्वारा लिखा गया, आपको पता होना चाहिए। तो स्टीव वॉ के द्वारा लिखा गया स्पिरिट ऑफ क्रिकेट, और ये आपके ऑस्ट्रेलिया से संबंधित हैं, ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं, इसको आपको याद रखना चाहिए। तो Steve Waugh is the right answer. सवाल नंबर अठारह कहता है कि मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया जो है वो कौन सा संविधान के भाग को कहा जाता है? पांचवा, चौथा, तीसरा या छठा? बहुत सिंपल सवाल है। मैग्ना कार्टा की बात करेंगे तो वो जो है मैग्ना कार्टा मीन्स कि बहुत ज्यादा राइट मिलेगा। जब आपको पता होना चाहिए कि जो तो ये जो हमारा होगा राइट की बात करता है तो पार्ट पार्ट थ्री जो फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक वो है जिसे Magna Carta of the constitution की बात करें या मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया की बात करें तो वो बोला जाता है। तो part three is the right answer, जिनका भी उत्तर था सही था। सवाल नंबर 19 क्या कह रहा है कि in the Indian constitution the process of election of the member of Rajya Sabha has been adopted from the constitution of which country. किस भारत के सॉरी किस देश के संविधान से हम लोगों ने राज्यसभा के जो मेंबर हैं उनके इलेक्शन की विधि, उनके प्रोसेस को हमने लिया है, प्रक्रिया को लिया है। Australia, Ireland, South Africa, Canada. बताना है सवाल का उत्तर क्या होगा। 19 नंबर सवाल का उत्तर आप लोग करेंगे क्या होगा। देखिए तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट साउथ अफ्रीका और राज्यसभा के सदस्यों का जो चुनाव की प्रक्रिया, निर्वाचन की प्रक्रिया है वो भी हमने साउथ अफ्रीका से लिया है। आयरलैंड तो पता है, बहुत सिंपल है। ओके, ऑस्ट्रेलिया से हमने समवर्ती सूची को लिया है। ओके, तो मैंने एक बार आ, मैंने ऑलरेडी जितने भी बोरोविंग से मैंने सब कुछ करवा दिया है, मैंने इसका पीडीएफ मैंने दिया है कि जितने बोरोविंग से सब आप लोगों को याद कर लीजिएगा। इसे सवाल एक दो आ सकते हैं। पॉलिटी के सवाल बेसिकली बहुत ही ईजी आते हैं, तो मैं सारे सवाल को ऑलरेडी मैं बहुत ज़्यादा सवाल करवा दिया इतने क्लास में। केवल सिंपल सवालों को लेना नहीं होता है, सवाल इस तरह के लिया जाए कि जिससे आपको बहुत सवाल, बहुत सारे चीज सीख पाए। ठीक है, कह रहा है कि सत्रिया एक क्लासिकल डांस है जो किस स्टेट से संबंधित है। हम लोग मिसलेनियस को लेके चलेंगे, कभी डांस को लेके चलेंगे, कभी स्पोर्ट्स से लेके चलेंगे, तो मिसलेनियस भी हम लोग रोज दो तीन कवर करते जाएंगे तो बहुत कुछ कवर हो पाएगा। सत्रिया एक तरह का शास्त्रीय नृत्य शैली है, वो कहाँ से, किस स्टेट का है, तो आप लोग सब कमेंट करेंगे सवाल नंबर 20 में।
राजस्थान नहीं होगा, राजस्थान नहीं होगा, प्रियारंजन राजस्थान नहीं होगा, सब लोग कमेंट करेंगे, बहुत ही कम लोग अटेंडेंस आप लोग बता रहे हैं। राजस्थान नहीं होगा, उड़ीसा नहीं, बहुत मैं मुझे लगा ये बहुत सिंपल सवाल है, आप सब उत्तर कर पाएंगे। या असम काल, ठीक है, Assam, Assam is the right answer. Okay, Assam is the right answer. Minimum support price, देखिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो किस कमेटी का अवधारणा है ये बताना है। देखिए बेसिकली मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है उसका रिकमेंडेशन की अगर हम बात करते हैं, वो जो दिया जाता है वो सीएसीपी के द्वारा दिया जाता है। सीएसीपी वो निर्धारित करता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस को, लेकिन ये जो आया था, ये जो कंसेप्ट है वो किस कमेटी के द्वारा आया था ये बताना है। तो सवाल नंबर इक्कीस उत्तर करेंगे आप लोग। इक्कीस नंबर प्रतिभा ठाकुर का उत्तर पिछला सवाल का आया था असम, सही है। अर्णव का उत्तर भी आया था, बहुत अच्छा। सवाल नंबर इक्कीस सवाल उत्तर करेंगे आप लोग, क्या होगा? तो लक्ष्मीकांत कमेटी सवाल का लक्ष्मीकांत जो झा कमेटी था उनके द्वारा ही ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस की अवधारणा को लिया गया था, दिया गया था, इस बात को ध्यान रखना है। अड़तीस डिग्री समानांतर रेखा, ओके, बताना है किस किस देश के बीच में है ये बताना है। मैंने सारे लाइन आपको कहीं ना कहीं क्लियर करवा दिया हूं। अड़तीस डिग्री पैरेलल लाइन मैंने पिछले क्लास मतलब कुछ कुछ मतलब कहने का मतलब कि चार पांच क्लास पहले मैंने करवाया था। तो अड़तीस डिग्री पैरेलल लाइन जब भी पूछेगा तो साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया होगा। उनचास डिग्री पैरेलल लाइन पूछेगा तो आपका यूएसए एंड कनाडा होगा। बेसिकली साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया अगर हम बात करेंगे तो जो नॉर्थ वाला जो सॉरी जो अड़तीस डिग्री की अगर बात करें तो नॉर्थ वाला जो आपका लैटिट्यूड है उसको हम लोग पैरेलल लाइन बोलते हैं। तो अड़तीस डिग्री पूछेगा तो साउथ और नॉर्थ कोरिया, और यूएसए कनाडा बोलेगा तो उनचास डिग्री। छत्तीस का आंकड़ा होता है साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया के बीच में, छत्तीस तो अड़तीस याद हो जाएगा। ओके, यूएसए कनाडा बोलेगा तो उनचास डिग्री याद रखना है। ओके, जर्मनी और पोलैंड बोलेगा तो आपको याद रखना है ऑर्डर, मैं आपको सारा लाइन लिख दूंगा, ऑर्डर पीडीएफ में सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। ऑर्डर नीसे लाइन, ऑर्डर नीसे लाइन जो है जर्मनी और पोलैंड के बीच में है। ओके, ये ध्यान रखना है। अब मैं आपको कुछ और भी लाइन बताऊंगा, जैसे कि फ्रांस और जर्मनी के बीच में आप देखिए मैग्नी, ठीक है, ध्यान रखिएगा मैगिनोट रेखा, और ध्यान रखिएगा सीजर सिजफ्राइड रेखा, सिजफ्राइड लाइन। तो मैग्नी जो मैं, जो मैग्नोट रेखा जो रेखा जो है, मैग्नोट लाइन जो है, ये लाइन को फ्रांस ने खींचा था और सीजर फ्राइड रेखा को जर्मनी ने खींचा था, ठीक है। तो दो रेखा हैं जो फ्रांस और जर्मनी के बीच में है, मैगिनोट और सीजर फ्राइड रेखा। अब देखिए रसिया और फिनलैंड के बीच में एक रेखा है, मैं आपको बता दूं, रसिया एंड फिनलैंड, इनके बीच में एक रेखा है, उसको बोलते हैं मेनरहीम लाइन, मेनरहीम लाइन। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रेखा था मैंने आपको बता दिया, महत्वपूर्ण वाला चीज़ मैंने आपको कवर करवा दिया। तो ये कुछ ऐसे महत्वपूर्ण लाइन है जो आपको याद होने चाहिए। Okay, which of the following Indian state does not share its border with Myanmar? Myanmar से रेखा मतलब कहने का तो सीमा साझा नहीं करता है भारतीय राज्य कौन है? मैप आपको याद होगा तो इजीली रूप से दे पाएंगे। ओके, देखिए बांग्लादेश से पूछेगा तो याद रखना है, ठीक है, अम्मे मित्र बंगाल मीन्स असम, मे फॉर, ध्यान रखिएगा मैं बांग्लादेश की बात कर रहा हूं, मे फॉर मेघालय, आपका फिर आपका मिजोरम और तरह से त्रिपुरा और बंगाल, ये बांग्लादेश से पांच। म्यांमार से पूछेगा तो आना मम्मी, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, ठीक है, और आपका मिजोरम ध्यान रखिएगा, और मणिपुर, आना मम्मी। तो ये आपका, तो इसमें त्रिपुरा तो नहीं होगा, ठीक है, ये म्यांमार से है। चाइना से पूछेगा तो जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। नेपाल पूछेगा तो आपको बहुत सिंपल है, आपका बिहार हो गया, सिक्किम हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, ओके, यूपी हो गया और उत्तराखंड हो गया। ओके, पाकिस्तान से जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, गुजरात और राजस्थान। तो ये सारे आपको रेखा याद रखना है। भूटान पूछेगा तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, वो तो आपको पता होना चाहिए। सिक्किम होगा, बगल में है, असम और वेस्ट बंगाल। तो ये सारे आपको याद रखने हैं, ये आपको पीडीएफ में सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो Tripura is the right answer. E कौन कर रहे हैं उत्तर? मुकेश, ई नहीं होगा उत्तर। ये थोड़ा सा आना मम्मी याद रखिएगा तो आपका म्यांमार हो जाएगा, अम्मे मित्र बंगाल याद रखिएगा तो बांग्लादेश हो जाएगा। ये दो महत्वपूर्ण कंफ्यूजन वाले हैं, बाकी सब मैप याद होगा। कैगा परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थित है? तमिलनाडु, अरुणाचल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तेलंगाना। बताना है कि जो कैगा न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो कहाँ स्थित है। बहुत सिंपल सवाल है। तो कैगा जो है वो कर्नाटक में स्थित है। आप लोग कमेंट करके बताइए काकरा पार, काकरा पार ये कहाँ स्थित है, ठीक है, काकरा पार कहाँ स्थित है ये बताना आप लोग को, ठीक है। 24 का उत्तर कर्नाटक होगा, लेकिन काकरा पार के, बा, के बारे में बताना है। इसरो ने अभी हाल में ही ब्राजील का एक अमेजोनिया वन सैटेलाइट को लॉन्च किया है, तो वो किस रॉकेट के माध्यम से लॉन्च किया है? P S L V C forty seven, C thirty five, C इक्यावन, सी पचपन। सवाल नंबर 25 का उत्तर सब लोग करेंगे। बेसिकली दो हज़ार इक्कीस में ही ये लॉन्च किया गया है, तो ये करंट अफेयर का सवाल है। Polar satellite launch vehicle C fifty one से लॉन्च किया गया है। अमेजोनिया सैटेलाइट जो वन है वो ब्राजील का सैटेलाइट है, तो इंडिया के सैटेलाइट के साथ इस सैटेलाइट को लॉन्च किया गया, एक तरह का कमर्शियल सैटेलाइट है। ओके, इस बात को ध्यान रखिएगा।
इसके साथ तीन इंडियन सैटेलाइट भी लॉन्च किए गए हैं। फरवरी और फरवरी के एंड में, मार्च के अर्ली टाइम में इसको लॉन्च किया गया, इस बात को ध्यान रखिएगा। पीएसएलवी सी इक्यावन काकरापार गुजरात में है। उमर का उत्तर आया बहुत अच्छा, मसूर का उत्तर आया है, प्रियरंजन का उत्तर आया बहुत अच्छा। सवाल नंबर छब्बीस को चलते हैं कि पहला नेशनल पार्क जो सैटेलाइट फोन से लैस हुआ है वो कौन सा नेशनल पार्क है बताना है। Kaziranga, Chandoli, Balphakram and Bandipur national park. सवाल का उत्तर आप लोग बताएंगे। इस सवाल का उत्तर होगा काजीरंगा नेशनल पार्क आपका जो कि असम में स्थित है। अब कमेंट करके बताना है कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क का पुराना नाम क्या था और नया नाम क्या है। Okay, from which district of Uttar Pradesh PM Modi ने उज्ज्वला 2.0 जो आपका है वो लॉन्च किया गया है 10 अगस्त को, किस डिस्ट्रिक्ट से, यूपी के किस डिस्ट्रिक्ट से लॉन्च किया गया है? बहुत सिंपल सवाल है ये, तो आपका उत्तर होगा महोबा डिस्ट्रिक्ट से लॉन्च किया गया है उज्ज्वला योजना 2.0। ओके, इस बात को आप लोग को ध्यान रखो। उज्ज्वला योजना जो एलपीजी सिलेंडर है वो उसको देने की बात करता है, जो भी पुअर फैमिलीज हैं उनको एलपीजी सिलेंडर मिलेगा, ठीक है। और ये जो आपका उज्ज्वला योजना 2016 में लॉन्च किया गया था, जिसने कहीं ना कहीं फिफ्टीन मिलियन एलपीजी सिलेंडर जो भी वीमेन्स हैं आपके बिलो पॉवर्टी लाइन बीपीएल उनको दिया गया है। ओके, लगभग जो सितंबर का डाटा है उसके अकॉर्डिंग आप देखिएगा तो आठ करोड़ महिलाओं को एलपीजी सिलेंडर फ्री में मिला है। ओके, और उसके बाद उज्ज्वला 2.0 जो लॉन्च किया गया है इसमें आपका 10 अगस्त को लॉन्च किया गया और महोबा यूपी से लॉन्च किया गया, ठीक है। रामगंगा नेशनल पार्क बहुत अच्छा, और पुराना जो नाम था वो था Hemis national park. Name the Indian origin journalist, ठीक है, भारत की ये पत्रकार है, ओरिजिन है, ठीक है, जो पुलित्जर प्राइज इस बार मिला है, जो चाइना में जो भी उइगर मुस्लिम हैं जिनको डिटेन किया गया है, ओके, तो वो उनका एकदम बहुत ही खुफिया तरीके से उनका रिपोर्टिंग किया, उनको एक्सपोज किया वहां पे रह के, बहुत ही साहसी भरा कदम। तो पुलित्जर अवार्ड जो मिला, प्राइज मिला है, वो किसको मिला है? अंजलि जैन, मेघा राजगोपालन, पद्मश्री वैरियर, नियाला बुद्धू। मैं ये सवाल करवा चुका हूं, तो Megha Rajagopalan is the right answer. Priya का उत्तर है, उमर का उत्तर है, अर्णव का उत्तर बहुत अच्छा। ओके, चलते हैं आगे सवाल नंबर उनतीस को। जो लोग रेगुलर रहेंगे मैं उनको ही पढ़ाऊंगा, रेगुलर को मैं आप लोग दस लोग रहेंगे, पंद्रह लोग रहेंगे, मैं उनको ही कंटिन्यू क्लासेस करवाऊंगा। लेकिन आप लोग को होना चाहिए कि आप लोग सेशन को शेयर करें, लोग ज्यादा जुड़े तो अच्छा रहेगा। Aparna from Bihar recently set national record by hosting the national flag. Bihar की अपर्णा है, ठीक है, सॉरी अर्पणा है, और जिसने राष्ट्रीय झंडा को फहराया है कौन से माउंटेन पे अभी हाल में ही? कामेट, नी, नीलकंठ, केदारकंठ, सागरमाथा। बताना सवाल का उत्तर क्या होगा। ओके, तो इस सवाल का उत्तर बताना है। ये जो माउंटेन है अब बेसिकली उत्तराखंड में स्थित है, ये बताना आप लोग को। उत्तराखंड में गोविंद वन्यजीव अभ्यारण्य आपको देखने को मिलेगा। गोविंद वन्यजीव अभ्यारण्य है उत्तराखंड में, वहां पे ये उसमें चोटी स्थित है केदारकंठ चोटी, वहां पे इन्होंने झंडा फहराया है, Aparna from the Bihar.
अब्दुल रज्जाक गुरना, अभी ये सवाल बीपी बिहार एसआई में पूछा गया फर्स्ट शिफ्ट में, जिनको नोबेल प्राइज मिला 2021 का, आपको पता है पीस में मिला है, शांति के क्षेत्र में मिला है, वो किस क्षेत्र से ये बताना है, इजराइल, तंजानिया, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, कौन से सॉरी देश से, मैं क्षेत्र ने बोल दिया, कौन से देश से, तंजानिया से, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा बहुत बेसिकली जो भी नोबेल प्राइज मिला है कौन कौन से क्षेत्र से मतलब देश से संबंधित है, उनको थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। एक और एक दो मिनट डाल लीजिएगा तो हो जाएगा, क्योंकि नोबेल प्राइज इस सवाल तो आना है फिक्स है। What is the name of New Zealand weight lifter, इस बार का टोक्यो ओलंपिक गेम हुआ, उसमें पहली ट्रांसजेंडर एथलीट है, ठीक है, पहली ट्रांसजेंडर महिला बोल सकते हैं, सॉरी एथलीट बोल सकते हैं जो बनी है वो न्यूजीलैंड की है सबसे पहली बात, और वेट लिफ्टर है वो, उसका नाम क्या है, Laurel Hubbard, Christo Wustek, Alison Killing, Katori Hall. सवाल नंबर 31 का उत्तर देंगे आप लोग। ए उत्तर आ रहा है एमडी का, मुकेश का उत्तर बी आया है, नहीं नहीं बी नहीं होगा, ए उत्तर होगा, ठीक है। लॉरेल हवार्ड न्यूजीलैंड की ट्रांसजेंडर है जिसको टोक्यो ओलंपिक में पहली बार कंपीट की है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब सवाल कह रहा है कि सवाल, अरे सवाल ही चला गया, चलिए कोई बात नहीं, मैं सवाल को बता दूं कि जीरो से सिक्स ईयर या बोल सकते हैं चाइल्ड सेक्स रेशियो, बाल लिंगानुपात बिहार का क्या है, सवाल का आपको बताना है। ऑप्शन है 930, 931, 915, 935। देखिए 918 की बात करेगा तो यह हमारा सेक्स रेशियो है बिहार का, लिंगानुपात है, ठीक है, पूरा ओवरऑल। लेकिन चाइल्ड सेक्स रेशियो बोलेगा तो 935 होगा। सवाल number D, sorry option number D जिनका उत्तर है वो उत्तर सही है, ठीक है। सवाल नंबर 33 की ओर चलते हैं। ये सब सवाल मेरा कराया था, हम लोग रोज करंट अफेयर कवर कर रहे हैं। मैंने बोला था कि जिस तरह से आपका कभी ज्योग्राफी कम, जैसे कि डेली हम लोग करवा रहे हैं तो मैं डेली चैप्टर वाइज सवाल करवा रहा हूँ। हमेशा हर एक चैप्टर को मैं देखता हूँ, जितने चैप्टर्स हैं आपके हिस्ट्री में, पॉलिटी में, सबसे सवाल मैं उठाता हूँ कौन सा सवाल हो गया है, दोबारा सवाल रिपीट होने की संभावना नहीं है। और तो अब हम लोग करंट अफेयर को कवर करें, रोज दस करंट अफेयर डालेंगे अभी बेसिकली, क्योंकि करंट अफेयर का बहुत बड़ा वेटेज होता है आपके बीपीएससी प्रीलिम्स में, तो करंट अफेयर को कवर करेंगे और मॉडर्न हिस्ट्री पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं हम लोग, और ज्योग्राफी और जो पॉलिटी है वो तो चल ही रहा है। लिटिल गुरु, ठीक है, तो संस्कृत को सिखाने के लिए जो ऐप लॉन्च किया गया, बांग्लादेश में लॉन्च किया गया इंदिरा गांधी कल्चर सेंटर के द्वारा, वो ऐप है लिटिल गुरु। एक तरह का गेमिंग ऐप है, गेमिंग ऐप है, इसमें संस्कृत आसानी तरीके से सीख पाइएगा। तो लिटिल गुरु ऐप है, ठीक है, लिटिल गुरु ऐप है। अल्फा टू ओमेगा सी उत्तर है, बहुत अच्छा, और उम्र का भी उत्तर है बहुत अच्छा। और चलिए आगे चलते हैं सवाल नंबर चौंतीस की ओर कि माइनॉरिटी सब कमेटी में जो संविधान सभा में जो अल्पसंख्यक उप समिति थे उनके अध्यक्ष कौन थे? अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष कौन है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, बताना है आपको, सामने है। जेबी कृपलानी है, जेबी मावलंकर है, एच सी मुखर्जी।
संविधान सभा के उपाध्यक्ष बोलेगा तो एस सी मुखर्जी बोलेंगे, और संविधान सभा के अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष पूछेगा तो आपका एस सी मुखर्जी ही होगा। S C Mukherjee is the right answer. Okay, आपको ध्यान रखना थर्टी फोर नंबर सवाल का उत्तर ये होगा। ठीक है, सवाल नंबर थर्टी फाइव की ओर चलते हैं। पेटागोनिया मरुस्थल कहाँ स्थित है? मैंने आपको जब पिछला सेशन करवा रहा था, मैंने वहां पे साउथ अमेरिका जब मैं कॉन्टिनेंट करवा रहा था तो वहां पे मैंने इस मरुस्थल का नाम लिया था। वो पेटागोनिया डिजर्ट जो आपको देखने को मिलेगा वो पंपास आपको कहाँ मिलता है? अर्जेंटीना में। तो पंपास अर्जेंटीना मिलता है, अर्जेंटीना में ही पेटागोनिया डिजर्ट मिलेगा, इस बात को ध्यान रखना। ओके, अब एक चुकी माता, ठीक है, चुकी माता करके एक तांबे का खान मीन्स माइंस है, कॉपर माइंस है, ये कहाँ स्थित है ये बताना है। ये भी आपका साउथ अमेरिका वर्ल्ड हिस्ट्री से सवाल है, बताना है। अर्जेंटीना इस सवाल का उत्तर होगा। ठीक है, तो चुकी माता कॉपर माइंस जो है वो चिली में स्थित है। ठीक है, चिली के सैंटियागो में स्थित है, इस बात को ध्यान रखना है। ओके, तो हो गया हमारा सवाल नंबर छत्तीस। चलते हैं कि जो इस बार का जो बजट है, बजट क्या होता है? बेसिकली एक्सपेंडिचर होता है, कितना हम लोग खर्चा करेंगे। तो दो हजार इक्कीस बाईस का जो बजट है आपको पता होना चाहिए दो लाख अट्ठारह हजार तीन सौ दो पॉइंट सत्तर करोड़ रुपए जो हैं, या दो सौ या तीन सौ तीन बोल सकते हैं, दो सौ तीन बोल सकते हैं। तो ये जो बजट है ये जो पिछले साल के बजट से कितना अधिक है, बस यही बताना है। मैंने ये सब करवाया है, मैंने आपको बताया कि फिस्कल डिफिसिट कितना परसेंट होगा जीएसडीपी का, ठीक है, two point nine seven percent of GSDP. मैंने आपको बताया है कि रेवेन्यू सरप्लस कितना इस बार है, सब मैं आपको करवा चुका हूं। तो इस बार का जो बजट है पिछले साल के बजट से पैंसठ सौ इकतालीस करोड़ ज्यादा है और वो तीन point zero eight percent in comparison of previous financial year budget बोल सकते हैं। इस बार का बजट दो लाख अठारह हजार तीन सौ तीन करोड़ और पिछला साल का बजट था दो लाख ग्यारह हजार सात सौ इकसठ करोड़। ठीक है, पैंसठ सौ बयालीस और पैंसठ सौ इकतालीस पॉइंट समथिंग, तो पैंसठ सौ बयालीस करोड़ ज्यादा है, तीन पॉइंट जीरो आठ परसेंट। तो सवाल बजट वाला है, बजट हम लोग ऑलरेडी मैं पूरा करवा दिया हूं, बजट से सवाल छूटना ही नहीं चाहिए कि भी सवाल कहीं से पूछ देगा, बजट से सवाल आप लोग उत्तर दे पाएंगे। शरद कुमार जिन्हें पैरा ओलंपिक में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लिया इन द फील्ड ऑफ, आप कह सकते हैं कि जो ऊंची कूद में, ओके, लॉन्ग जंप में इनको uh, आपका ब्रॉन्ज मेडल मिला है। पहली बार बिहार से पैरा ओलंपिक में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल मिला है। तो किस डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है, कौन से डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है आपके शरद कुमार, यह उत्तर देना आप लोगों को। तो ये सवाल का उत्तर होगा मुजफ्फरपुर से संबंधित रखते हैं। सी उत्तर जिनका भी उत्तर उनका उत्तर सही है, मैं कमेंट ज्यादा नहीं पढ़ूंगा। ओके, मुजफ्फरपुर।
कह रहा है कि कौन सा एयरपोर्ट है बिहार का जिसको पहला रैंक मिला है ईस्टर्न जोन में, कस्टमर सर्टिफिकेशन सर्वे हुआ 2020 में, तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा। तो जो अच्छा ये आप लोग बताइए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? पहला सवाल आपके सामने है, और ये किसको मिला है फर्स्ट रैंक, ये भी आपके सामने है। दोनों सवाल का उत्तर आप लोग करेंगे। Darbhanga airport, Gaya airport, Patna airport, Purnia airport. Eastern zone की बात कर रहा है तो आप लोग थोड़ा सा मैप को ध्यान दीजिएगा तो आप उत्तर दे पाइएगा। ओके, ये जिनका भी उत्तर आ रहा है सब गलत है, ये उत्तर होगा ही नहीं कभी भी नहीं, ठीक है। सब लोग बताएंगे क्या होगा। और जो मैंने आपसे पूछा उस सवाल का भी उत्तर आप लोग देंगे आ, कि आ, मैंने क्या पूछा कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है, बताना है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है। ओके, तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ चेयरमैन जो है इनका अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन जो है वो संजीव कुमार है, पहला बात। ओके, और जो ये फर्स्ट एयरपोर्ट है वो है पहला रैंक जो मिला वो गया एयरपोर्ट को मिला, ठीक है। Gaya airport, B is the right answer, ठीक है, बी होगा इस सवाल का उत्तर। सवाल नंबर उनचालीस कहता है कि बिहार को कितने एग्रो क्लाइमेटिक जोन में विभाजित किया गया। पूरे भारत का पूछेगा तो पंद्रह बताइएगा, लेकिन बिहार पूछेगा तो बिहार जो एग्रो क्लाइमेटिक जोन में विभाजित है वो है तीन एग्रो क्लाइमेटिक जोन में। Okay, agro climatic zone one, agro climatic zone two, agro climatic zone three. Three का ए और बी भी है, इस बात को ध्यान रखें जो कि नीचे वाला पार्ट में है। तो एग्रो क्लाइमेटिक जोन जो बांटा गया है कृषि जलवायु क्षेत्र में वो बिहार तीन भागों में है और भारत पंद्रह में बांटा गया है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बिहार में किस तरह के जलवायु पाया जाता है, तो सब ट्रॉपिकल ह्यूमिड क्लाइमेट, ठीक है, सब ट्रॉपिकल ह्यूमिड क्लाइमेट। अब बोले कोपेट क्लासिफिकेशन तो सी डब्ल्यू ए या सी डब्ल्यू जी, ये तीन सवाल मैंने यहाँ पे करवा दिया। लास्ट सवाल आज का है, हम लोग आज चालीस सवाल ही करेंगे, लेकिन कल से पचास सवाल करेंगे। आज सेशन बहुत दिनों बाद हमने लाया था तो मुझे लगा कि बहुत कम लोग प्रेजेंट होंगे और सही में बहुत कम लोग प्रेजेंट हुए हैं। बहुत ही कह रहा है कि कौन सा शेड्यूल्ड लैंग्वेज है जो सबसे ज्यादा बोला जाता है, मतलब दूसरी दूसरी सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा है इंडिया की, ठीक है, जो शेड्यूल्ड लैंग्वेज है एक तरह से, जो कि आपका शेड्यूल मतलब संविधान में अंकित है, बंगाली, गुजराती, तेलुगु और मराठी। सवाल नंबर चालीस का उत्तर करेंगे क्या होगा, सवाल नंबर चालीस का उत्तर करेंगे क्या होगा, आप लोग के सामने है। बंगाली, बंगाली बहुत अच्छा, बंगाली इनका उत्तर है, उनका उत्तर बंगाली दूसरा सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है, ओके।
तो हमारे सवाल का उत्तर हो गया बंगाली, ठीक है, after Hindi Bengali is the right answer, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो 40 नंबर सवाल हम लोग हम लोगों ने कर लिया। इसका पीडीएफ मैं बार बार बोलता हूँ, इसका पीडीएफ और इसका टेस्ट दोनों क्लासेस के बाद अपलोड होता है। पीडीएफ डाउनलोड करिए, पढ़िए। 40 सवाल आपने किया, 40 सवाल आपको टेस्ट के रूप में मिलेगा, आपको उसको अटेम्प्ट करिए, सारा सवाल आपको याद हो जाएगा। ओके, इस बात को ध्यान रखिए। साइंस वाला कल से हम लोग स्टार्ट करेंगे, आज नहीं, कल से साइंस का स्टार्ट करेंगे और कल से फिर जो अल्टरनेट हमारा साइंस का चल रहा था वैसे चलेगा। ओके, और ये जो हमारा सेशन जो है साढ़े आठ का, वो तो डेली रेगुलर सेशन सेशन रहता है, डेली 40 से 50 प्रश्न वो करेंगे। तो कल हम लोग मिलते हैं। और आपको मैं ध्यान बता दूं आपको कि जो मॉडर्न हिस्ट्री का जो हमारा लेक्चर चल रहा है, तो मैंने आपको मैंने आपको बताया है कि मॉडर्न हिस्ट्री का हम लोग मतलब 10 से 15 वीडियो 10 से 15 वीडियो में हम लोग पूरी मॉडर्न हिस्ट्री को कवर कर लेंगे प्रीलिम्स के लिए, इस बात को ध्यान रखें, ठीक है। प्रीलिम्स में इससे फालतू सवाल नहीं आएगा, इस बात को ध्यान रखें। मॉडर्न हिस्ट्री जितना कवर करेंगे 10 से 15 वीडियो में, दो वीडियो हमने किया है, लेकिन आपकी bpsc prelims तक सब कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस वीडियो के लिए आप लोग जल्दीबाजी में नहीं रहना कि वीडियो जल्दी बनाइए, इसका आएगा लेकिन टाइम पे आएगा, ठीक है। तो इस बात इस वीडियो को भी आपको देखना है, इसका पीडीएफ भी मिलेगा आपको। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। सब लोग सेशन को एक बार फिर से शेयर करिएगा। ओके, साइंस का लेक्चर 11 बजे हम लोग करते हैं, ठीक है, 11 बजे हम लोग साइंस का लेक्चर करते हैं, 11 बजे रात को। ओके, अल्टरनेट चलता है, कल से स्टार्ट होगा, जो हमारा रुका हुआ था हमने ऑलरेडी हमने तीन चार सेशन किया, लगभग लगभग पांच हमने किया है, तो अल्टरनेट चलता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो अभी ये हमारा कंटिन्यू होगा कल से, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप लोग सेशन अगर आप लोग नए आज हैं तो आप इसको सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ओके, चलिए ठीक है, धन्यवाद।